हेलो स्टुडेंट्स वेल्कम तो माई यूट्यूब चैनल टुटोरियल क्लासेज भाई गरिवा सिंह हम लोग यहां पे बिजनेस स्टाटिस्टिक्स और अनलिटिक्स पढ़ रहा है जो इसमें हम लोगों के यूनिट चले यह प्रोबिलिटी और इसके हम लोग पीवाइक्यू करें मतलब प्रिवियस एयर कोशन ठीक है तो आज का कोशन है हमारा देखिए अब प्रॉब्लम इन बिजनेस स्टाटिस्टिक्स इस गिवन टू फोर स्टुडेंट्स को दी गई है वो स्टुडेंट्स हैं A, B, C, D ठीक है और उनके सॉल्व करने के चांसे दिए गया है 1 by 2, 1 by 3, 1 by 5, 1 by 6 अगर सॉल्व करने के चांसे दिए हुए हैं तो ना सॉल्व करने के चांसे अब कैसे निकालते हैं 1 से 1 by 2 माइनस करेंगे तो P not A मतलब अगर P सॉल्व नहीं कर पा रहा पूछा गया है what is the probability that problem will be solved मतलब पहरा question यह पूछा गया है कि problem solve हो जाती इसकी probability बतानी है तो probability that problem will be solved तो अब इसको कैसे निकालेंगे 1 से हम माइनस कर देंगे इन सब को जो problem अगर नहीं solve कर पाते हैं उसकी probability हमको पता चल गई क्या है 1 by 2, 2 by 3, 4 by 5, और 5 by 6, अगर हम इसको 1 से माइनस कर देंगे तो हमें निकल हमें पता चल जाएगा कि problem solve करने की probability क्या है कि problem solve हो जाती इसकी probability क्या है तो 2 से 2 कटेगा 5 से 5 कटेगा 2, 2 जा 4, 2, 3 जा 6 तो हमें मिलेगा यहां पर 2 by 9, 2 by 9, 1 में से 2 by 9 माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 7 by 9, तो यह answer हो गया question number 1 का, question number 2 है, only one will solve the problem, के वाद एक, तो probability that problem will be only one, that only one will solve the problem, अब यह है कि कोई केवल एक ही problem solve कर सकता है, तो हम इसको pair में बनाएंगे, अगर हम माल लेते हैं कि एक problem को solve कर लेता है, तो solve करने की A की probability 1 by 2 है, और ना solve करने की probability B, C और D की क्या है, 2 by 3, 4 by 5, और 5 by 6, इस वाले pair में A solve कर पाता है problem को, अब हम माल लेते हैं कि अगर problem को B solve कर पाता है, problem को कौन solve करता है, अगर problem को B solve कर पाता है, तो B वाला हम solve, यह वाले लेंगे, बाकि ना solve करने वाले लेंगे, तो 1 by 2 into, B solve कर पाता है, तो 1 by 3, C solve नहीं कर पाता, 1 by 5, D भी solve नहीं कर पाता, तो 5 by 6, तो यहाँ पर किसने solve करी problem को B, B ने, अब हम माल लेते हैं, C ने problem को solve करा, तो 1 by 2, 1 by 3, नहीं, नहीं, तो इसमें हम लेंगे, जो problem नहीं solve कर पाते हैं, मतलब, A का लेंगे 1 by 2, B का लेंगे 2 by 3, क्योंकि B नहीं solve कर पा रहा है, C solve कर पा रहा है, तो solve करने वाला C का क्या है, 1 by 5, और D है हमारा 5 by 6, यहाँ पर C केवल problem को solve कर पा रहा है, यहाँ पर A solve कर पा रहा है, यहाँ पर B solve कर पा रहा है, यहाँ पर C solve कर पा रहा है problem को, अब अगर D problem को solve करता है, तो बाकी तो सारे ना solve करने वाले ratio लिख देते हैं, 1 by 2, 2 by 3, 4 by 5, इंटू D solve कर पा रहा है, तो 1 by 6 ठीक है तो जब आप इसको solve करोगे question को तो क्या आपको मिल जाएगा आपको मिल जाएगा जब solve करोगे तो यहाँ पर आप देखो 5 से 5 कार्ड़ 2 से 2 कार्ड़ 2 2 जा 4 2 3 जा 6 तो आएगा यहाँ पर 2 upon 9 ऐसी जब इसको solve करोगे 5 से 5 कटेगा 2 2 जा 4 2 3 जा 6 2 2 जा 4 फिर 2 3 जा 6 तो यहाँ पर मिलेगा 1 upon 9 फिर यहाँ पर क्या मिलेगा solve करने 5 से 5 2 से 2 कट गया 1 upon 18 फिर यहाँ पर D solve कर पाया था problem को ठीक है इसके बाद इसको जब solve करोगे 2 से 2 कट गया 2 2 जा 4 2 3 जा 6 6 और फिर क्या आएगा 2 से 2 कट गया 2 2 जा 4 2 2 3 जा 6 तो यहाँ पर हमने सही लिया है 4 by 5 हाँ सही लिया है तो यहाँ पर हमें आना चाहिए हमारा 1 by 18 तो 1 by 18 आ गया फिर हमारा आना चाहिए 1 by 18 के बाद 2 by 45 तो 2 by 45 आ रहा है यहाँ पर कहीं तो 9 तो ऐसे हाँ 2 3 जा 6 तो यह 3 3 जा 9 हो जाएगा 9 5 जा 45 हो जाएगा तो 2 अपाउन 45 आ जाएगा हमारा ठीक है 2 अपाउन 45 हमको मिल गया अब इस पूरे में अगर आप LCM लेलो 90 फिर यहां पर क्या जाएगा 10 20 आ जाएगा यहां पर 10 आ जाएगा 18 50 90 उसके बाद 45 2 जा 90 2 जा 4 इन सबको आपने अगर एड़ करा 30 35 तो आ गया 39 अपॉन 90 39 अपॉन 90 को जब आप सॉल करोगे 3 जा 3 3 जा 9 3 3 जा 9 फिर तो यह आपका आंसर आ गया सेकेंड जा। अब आपको थर्ड जाए थर्ड कोंशन क्या है प्रोभिबिल्ट ही न हिकाल ले सॉल्फ दा प्रोग्लम थे इस सबसे जादा अगर कोई सॉल्व कर पा रहा है तो कोई एक ही बंदा सॉल्व कर पा रहा है इसमें यह भी कंडिशन आ जाएगी कि कोई भी नहीं सॉल्व कर पा रहा है तो जब एक लोग सॉल्व कर रहा है तो यह तो हमने निकाली लिया तो यह चार पेर तो आपको यहां पर लिखने ही लिखने हैं plus third वाले के लिए हमने यहाँ पर लिख दिया probability that at most यह पूरी लाइन लिखनी होगी at most one will वन ओफ देम विल सॉल्व दा प्रॉब्लम तो यह चार पेर तो आपको लेने ही पड़ेंगे कि जब कोई एक एटमोस मतलब वन तो कभी ए ने सॉल्व करा कभी बी ने इसके बात तो यह पुरा निकला से थर्टी अपॉन थर्टी लेकिर एकजाम में आपको यह सारे लिखने होगे फिर यहां थर्टी अपॉन थर्टी रिख सॉल्व करने का तो कोई नहीं सॉल्व करने वाली नीचे लिखें और फॉर फाइव इंटु फाइव वाई शिक्स तो आजाएगा 2 upon 9, तो 13 upon 30 plus 2 upon 9, तो यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, नीचे तो 270 मिल गया, उंपर क्या मिल जाएगा, 13 में 9 का पर्टिप्लाई करो, 9, 27, 27, 217 plus 60, तो यह आजाएगा 1, 7, 7 upon 270, 3 से काट होगा, 3, 5, 15, 3, 9, 27, 3, 9, 27, 0, अब इसके बाद यह फिर से कट रहा है क्या किसी से, देखो शायद कट रहा हो, 3, 1, 2, 3 नहीं कट रहा है, तो यह आगया हमारा 3rd वाले का आंसर, इसके बाद हमारा 4th है, 4th वाले में हम जड़े नहीं Probability, Probability that at least one will solve the problem, एक ने, कम से कम एक ने तो at least one, मतलब कम से कम एक ने तो problem solve करी, ठीक है, कम से कम एक ने तो at least one, ना, तो इसमें क्या होगा, कम से कम एक ने तो problem solve करी, जादा से जादा दो भी हो सकते हैं, कि दो ने solve कर दी, तीन ने solve कर दी है, चारों ने solve कर दी, तो पहला हम ले लेते हैं जब ग्रूप जब एक ने solve करी मालीजे ए ने solve करी तो ए का तो solve करने वाला हमने ले लिया ये वाला बागी सब का अब देखिए पता नहीं ये वीडियो हम सोच रहें कि वीडियो बन रहा है और वीडियो जो है थार्ड पॉइंट के बार जब यहां तक बखा दिया इसके बाद ये वाला कुछ भी वीडियो में नहीं आया तो यह हम दुबारा से बना के उस वीडियो में एड कर देंगी तो देखिए लास्ट में में निकालना था आटलीज विल सॉल्ब्सक्राशर सकते is कितने लोग कर सकते इस प्रॉब्लम धीस कर लें गार टेंगी है ये वाल्य सै ओ तो अंतुम ड्रॉब ॏ सॉल्ब कर लेता कि घ्र वाती ु नसी कह condemn रिख देंगैट तो यह वाले लिख देंगे उसके बाद थर्ड वाले ग्रूप में हमने माना कि A, B, C तीनों सॉल्व कर लेते हैं तो 1 by 2, 1 by 3 into 1 by 5 और D नहीं सॉल्व कर पाता into 5 by 6 उसके बाद हमने माना कि चारों सॉल्व कर लेते हैं A, B, C, D तो 1 by 2 into 1 by 3 into 1 by 5 into 1 by 6 यह सब आ गया, इसको फिर हमने देखे अलग-अलग सॉल्व करके यहां लिख दिया 2 by 9 plus 1 by 9 plus 1 by 36 plus 1 by 80 1 by 80 LCM ले लिया, यह आ गया उपर 66 upon 180 आ गया सॉल्व कर 33 upon 90 आ गया, इसको सॉल्व कर 11 upon 30 आ गया ठीक है आप इसको फटा-फट से नोट कर लीजे, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे, वीडियो को लाइक कर दीजे, all the best to all of you, thank you